राधे राधे, स्वागत है आपका हमारे चैनल Sangeeta tyagi vlogs में। तो आज की जो वीडियो वो है जो हमारे घर में वेस्ट पॉलीथीन्स होती हैं, जो कैरी बैग्स होते हैं उनको लेकर, जैसे कि आटे की थैली हो गई या फिर इस तरीके के शॉपिंग बैग्स हो गए। तो इनसे आज कुछ ऐसे DIYs बनाएंगे जिससे कि आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प होने वाली है। वीडियो को फुल वॉच करें और वीडियो अगर पसंद आता है तो लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो आज का जो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो इस तरीके के जो शॉपिंग बैग्स होते हैं वो ले लेना है। उसके बाद हमें जो इसका ऊपर हैंडल वाला पार्ट है वो कट कर लेना। बहुत ही इंटरेस्टिंग सी चीज़ बनाएंगे, वीडियो में बने रहें। तो इसको पहले हमें कट कर लेना है। शॉपिंग बैग को हम अब इसको मेज़र कर लेंगे। तो हम इसको तीन पार्ट में डिवाइड करेंगे। तो जो ऊपर वाले दो पार्ट हैं उसको हम रखेंगे चौदह चौदह इंचज़ का, जो, जो नीचे वाला पार्ट है उसको हम एक इंच बड़ा रखेंगे, मतलब कि पंद्रह इंच का। तो आप अपने अकॉर्डिंग जितना बड़ा आपका, अ, शॉपिंग बैग है उसके अकॉर्डिंग आप इसको डिवाइड कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए मैं इसको मेज़र कर ले रही हूँ। मेज़र करने के बाद मैं इसमें निशान लगा दूंगी जिससे कि मुझे इसको फोल्ड करना ईजी रहे। हम इसको बिना सिले बहुत ही अच्छी सी एक यूनिक सी चीज़ बनाने जा रहे हैं। तो इस तरीके से मैंने इसको मेज़र कर लिया। तो दोनों साइड हमें इक्वली करना है जिससे कि फोल्ड करने में इजी रहे। तो दोनों साइड मैंने निशान लगा लिया है। तो अब हम इसको फोल्ड कर देंगे। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, जो हमारा पॉली बैग है उसको उल्टा कर लेना है। सॉरी, पॉली बैग नहीं, शॉपिंग बैग जो है, जो कपड़े के फैब्रिक में आता है वो वाला बैग है। तो इसको हमें इस तरीके से फोल्ड कर लेना है, मतलब उल्टा कर लेना है। उल्टा करने के बाद हम इसके जो, नीचे वाले कॉर्नर्स होते हैं उनको इक्वल कर लेंगे, उनको साइड से निकाल लेंगे। उसके बाद हमें जो हमने निशान लगाया था वहाँ तक हम इसको फोल्ड कर लेंगे, मतलब ऊपर से हम इसको चौदह इंच फोल्ड करेंगे। इस तरीके से बाहर की तरफ फोल्ड कर रही हूँ, आपको दिखाई दे रहा होगा, जैसे मैं कर रही हूँ इसी तरीके से करना है। तो यहाँ देखिए मैंने इसको फोल्ड कर लिया है। फोल्ड करने के बाद हम इसको एक फोल्ड अंदर की तरफ कर देंगे, जैसे कि हमने एक फोल्ड हमने बाहर की तरफ किया है और दूसरा फोल्ड कर देंगे हम अंदर की तरफ। तो ये देखिए इस तरीके से इसको फोल्ड कर लेना है। तो ये, आ, एक फोल्ड जैसे कि हमने बाहर की तरफ किया था और एक फोल्ड हमने अंदर किया है। उसके बाद आप देख रहे हैं ये एक रेक्टेंगल शेप में आ गया है। उसके बाद हम इसको ओपन कर लेंगे इस तरीके से। तो हमने इसको अपोजिट डायरेक्शन में इस तरीके से ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद क्या करना है, इसके जो कॉर्नर्स हैं उनको इक्वल कर लेना है, ठीक कर लेना है। तो यहाँ देखिए इस तरीके से करना है। उसके बाद आप क्या करेंगे, जो इसके साइड्स वाले कॉर्नर्स हैं उनको भी सेट कर लेंगे और जो कॉर्नर्स बहुत ज़्यादा निकले हुए हैं उन्हें क्या करना है, थोड़ा थोड़ा फोल्ड करना है इस तरीके से। तो एक एक दो दो इंच ही बस फोल्ड करना है। तो मैं यहाँ पर इस तरीके से निशान लगा दूंगी जिससे कि मुझे ईजी रहे। अब हमें क्या करना है, हमें लेना है जिससे हम प-, स्टेपलर करते हैं, स्टेपलर लेना है, उससे हम इसको स्टेपल कर देंगे। तो मैं यहाँ इस तरीके से फोल्ड करके देख ले रही हूँ एक बार कि इक्वल है या नहीं है। उसके बाद हम एक स्टेपलर की हेल्प से इसको पंच कर देंगे, मतलब इस तरीके से इसको स्टेपल कर देंगे, जैसे कि ये सिलाई जैसे हो जाएगा। तो अगर आपके पास स्टेपल नहीं है तो आप इसको सिलाई भी कर सकते हैं। तो मैंने तो बस ऐसे ही इसको स्टेपल कर दिया है, तो ये भी बहुत मजबूत हो जाता है। उसके बाद हमको लेना है ग्लू गन। अगर ग्लू गन नहीं है तो आप यहाँ पर जो फेविकॉल वगैरह है उसका भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने ग्लू गन ले लिया और जिसके कॉर्नर्स हैं उनको इससे चिपका दिया है। जो ग्लू गन की हेल्प से मैंने इसको थोड़ा सा चिपका दिया है। तो जहाँ दोनों साइड से हमने स्टेपल किया था वहाँ पर इस तरीके से ग्लू गन की हेल्प से हमने कॉर्नर्स को चिपका दिया है। उसके बाद आपको क्या करना है, इसको सेट कर लेना है, मतलब ऊपर मतलब एकदम से इक्वल कर लेना है। उसके बाद जो इसके साइड्स हैं आप देख रहे होंगे इस तरीके से जो इसके साइड्स हैं उसको ग्लू गन की हेल्प से दोनों साइड हमें चिपका देने हैं। तो यहाँ मैं इसको भी चिपका दूंगी। तो ये बहुत जल्दी चिपक जाता है। ग्लू गन है तो उसकी हेल्प ले लें, नहीं है तो आप फेविकॉल से भी इसको पेस्ट कर सकते हैं। तो ये देखिए इधर से भी इस हमने इसको पेस्ट कर दिया और दूसरी साइड भी हम इसको इसी तरीके से पेस्ट कर देंगे। साइड से इसके साइड इस अच्छे से चिपक गए। उसके बाद आपको क्या करना है, आप चाहें तो इसको कई पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं, तो साइड से भी पेस्ट कर सकते हैं। मैं क्या कर रही हूँ, मैं सिर्फ इसको बीच में से एक दूसरे से वापस से इसको चिपका दूंगी, मतलब इसको ग्लूगन की हेल्प से चिपका देना है जो बीच वाला पार्ट है वहाँ से। I hope आपको समझ में आ रहा होगा, जैसे मैं कर रही हूँ उस तरीके से ही करना है। इस तरीके से हम इसको चिपका देंगे। तो यहाँ देखिए हमने इसको आपस में इस तरीके से चिपका दिया है। तो ये पार्ट्स इसके डिवाइड हो गए। आप चाहे तो बीच वाला पार्ट भी चिपका सकते हैं, आपको कितने सेक्शन में इसको बनाना है उसके अकॉर्डिंग। तो यहाँ देखिए इस तरीके से ये बनके तैयार हो गया। अब हम इसको किस तरीके से यूज़ करेंगे तो चलिए देख लेते हैं। जो हमारे पर्स वगैरह होते हैं उसमें अगर डिवाइडर नहीं होते या पॉकेट्स नहीं होती तो उसमें इसको रख कर आप अपनी जो चीज़ें हैं उनको अच्छे से ऑर्गेनाइज़ कर सकते हैं, बहुत ही इजीली मिल जाएंगी। तो ये देखिए आप यहाँ पर जैसे कार्डबोर्ड का भी यूज़ कर सकते हैं जिससे कि ये एकदम से स्ट्रेट रहे, या फिर ऐसे ही नॉर्मल बना के, क्योंकि ये रखने में इजी हो जाती है थोड़े से। कार्डबोर्ड का क्या है, आप उसको फोल्ड नहीं कर पाएंगे, इसको इजीली फोल्ड करके कहीं भी आप इसको रख सकते हैं। तो है ना ये कमाल का आइडिया। हमारे घर में जो वेस्ट कैरी बैग्स थे उनसे हमने कितना अच्छा सा organizer बना लिया। मार्केट में ये बहुत ही कॉस्टली मिलते हैं, तो आप इसको ज़ीरो कॉस्ट में अपने घर पर ही बना सकते हैं बिना किसी लागत के, और बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाता है। तो यहाँ देखिए इस तरीके के जो हमारे बैग्स होते हैं जिसमें कि पॉकेट्स नहीं होती, उसमें इस तरीके से रख के आपने अपनी चीज़ों को डिवाइड करके रख दिया, इजीली अब आपको मिल जाएंगी। तो अगर ये आइडिया अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा। चलिए चलते हैं नेक्स्ट DIY की तरफ।
नेक्स्ट DIY आटे के बैग्स को लेकर तो इस तरीके के आटे के बैग्स तो हमारे घर में आते ही हैं, हम आटा बाहर से लाते हैं तो बहुत सारे बैग्स इकट्ठे हो जाते हैं तो आज इसका बहुत अच्छा सा DIY करने जा रहे हैं, इसको बहुत अच्छे से रीयूज़ करेंगे। तो आटे के बैग की जो थिकनेस होती है बहुत अच्छी होती है और बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है मतलब जो आटे का बैग होता है वो काफ़ी अच्छा स्ट्रॉन्ग सा होता है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले तो इसको क्लीन कर लेना है, क्योंकि अंदर थोड़ा बहुत आटा रह ही जाता है। तो यहाँ इसको हम पहले क्लीन कर लेंगे। क्लीन करने के बाद आपको क्या करना है, आपको इसको उल्टा कर लेना है। तो यहाँ मैंने इसको उल्टा करके एक बार मतलब कपड़े से इसको क्लीन कर लिया है, जो भी आटा था उसको हटा दिया है। उसके बाद जो ऊपर हम अनइवन कटा हुआ है इसको हम इवन मतलब इक्वल कट कर लेंगे इस तरीके से। तो यहाँ देखिए मैंने इसको इस तरीके से कट कर लिया है, जो इधर उधर से कटा हुआ था उसको हमने पार्ट को निकाल दिया है। उसके बाद आपको क्या करना है, ऊपर से जो ऊपर वाला पार्ट है ना वहाँ से आपको इसको हाफ कट करना है। तो यहाँ जैसे मैं कर रही हूँ इसी तरीके से करना है, तो इसको हाफ कट करना है। ये देखिए ये इस तरीके से ओपन करना है और ऊपर से हाफ हाफ कट करना है, मतलब पूरा नीचे तक कट नहीं करना, सिर्फ हाफ। अगर आपका ये सपोज करो ये पचास इंच है तो पच्चीस इंच आपको कट करना है इस तरीके से। तो यहाँ देखिए मैं इसको हाफ कट कर लूँगी इस तरीके से। तो जो पार्ट हमने कट किया था उसको हम अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे। आप यहाँ पर इसको कट भी कर सकते हैं, क्योंकि मैं आगे इसको कट करूँगी। अभी मैं इसमें फिक्स कर दे रही हूँ अंदर की तरफ। तो इस तरीके से हम इसको फिक्स कर देंगे, अंदर की तरफ सेट कर देंगे। उसके बाद ऊपर से हमें एक लेना है हैंगर, तो हैंगर की हेल्प से हम इसको इस तरीके से इसमें फंसाएंगे। तो जो हैंगर है वो थोड़ा सा छोटा है और पॉलीथीन थोड़ी सी बड़ी है, तो क्या करें, तो इसका भी एक हम जुगाड़ लगाएंगे। हम क्या करेंगे, हैंगर तो निकाल देंगे। उसके बाद जो ऊपर से इसका जो पॉलीथीन है, ऊपर से जिसके कॉर्नर्स हैं उसको थोड़ा थोड़ा इस तरीके से फोल्ड कर देंगे इस तरीके से। यहाँ फोल्ड करने के बाद अब हम इसमें जो हमारा हैंगर है उसको सेट करेंगे, तो ये इजीली इसमें फिक्स हो जाएगा। अगर आपकी पॉलीथीन छोटी है, हैंगर ठीक है, तो आप इस तरीके से उसको एज it is लगा सकते हैं। अगर पॉलीथीन थोड़ा बड़ा है तो आप उसको इस तरीके से फोल्ड कर सकते हैं। उसके बाद हम इसको इक्वल कर लेंगे, थोड़ा सा इवन हो रहा था जो पॉलीथीन है उसको इक्वल कर लेना है। इक्वल करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ ग्लूगन से नहीं हम इसको चिपकाएंगे, क्योंकि मैंने इसे चिपका के देखा था ग्लूगन से तो वो अच्छे से इसमें चिपक नहीं रही थी। तो आप क्या करें, आप यहाँ पर डबल टेप का यूज़ कर सकते हैं। डबल टेप से बहुत अच्छे से इस ये स्टिक हो जाती है। तो हम दोनों पार्ट्स को इस तरीके से इक्वल कर लेंगे, जिससे कि जो मेज़रमेंट है वो इक्वल रहे। तो यहाँ देखिए मैंने दोनों तरफ से इस तरीके से फोल्ड कर लिया है। फोल्ड करने के बाद जो हमारा डबल टेप है उससे इसको चिपका दिया है। तो ये देखिए मैं यहाँ पे दोनों तरफ इसको चिपका दे रही हूँ। तो यहाँ दोनों कॉर्नर्स को हमने इस तरीके से चिपका दिया है। I hope आपको ये क्लियर हो रहा होगा। उसके बाद क्या करना है, जो उसका सेंटर वाला पार्ट है उसमें हैंगर फंसाना है और ऊपर से फिर से डबल टेप की हेल्प से हम इसको पेस्ट कर देंगे। तो यहाँ देखिए हमने इसको इजीली फिक्स कर दिया है। आप चाहे तो इसमें पार्टीशन डिवाइड कर सकते हैं मतलब डबल टेप की हेल्प से या फिर सिलाई लगा सकते हैं मशीन से। तो मैं इसको ऐसे ही बना रही हूँ क्योंकि मुझे इसको सिंगल पार्ट में ही रखना है, मुझे इसको टू पार्ट में डिवाइड नहीं करना है। जो एक्स्ट्रा पॉलीथीन थी जो हमने अंदर की तरफ़ फोल्ड की थी, अब यहाँ पर हम इसको कट कर लेंगे। तो मैंने इसको यहाँ पर इस तरीके से कट कर लिया है सीज़र की हेल्प से। तो ये देखिए हमारा एक बेड साइड organizer बनके तैयार हो गया है। तो ये देखिए बहुत ही सुंदर लग रहा है और बहुत ही स्ट्रॉन्ग है और बहुत अच्छे से बन चुका है। तो यहाँ देखिए जब हमारा बेड होता है ना तो एक तरफ़ तो साइड टेबल होती है और दूसरी तरफ़ नहीं होती। तो जो उस साइड सोता है टेबल साइड की तरफ़, बेड की जिस साइड टेबल रखी है वहाँ इजीली अपना सामान रख सकता है। बट जो इस साइड सोते हैं उनके लिए बहुत टफ हो जाता है कि जैसे कि मेरा बेटा ही इस तरफ़ जैसे सोता है तो उसका टैब वगैरह वो इधर उधर फिर रात को रख देता है, जिससे कि डर लगता है कहीं नीचे ना गिर जाए। तो इस तरीके से वो इसमें हैंग कर सकता है, अपनी जो टैब को ईजीली इसमें रख सकता है। तो अगर ये आइडिया आपको अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट डीआईवाई की तरफ। नेक्स्ट डीआईवाई है वो भी हमारा जो आटे के बैग्स होते हैं उसको ही लेकर है। तो यहाँ देखिए मैंने बैग को पहले से ही उल्टा कर लिया था, उसके बाद हमने इसको क्लीन कर लिया, उसके बाद मैंने इसको अंदर की तरफ इक्वली फोल्ड कर लिया है। तो देखिए यहाँ पर मैंने इसको ऐसे इक्वली फोल्ड कर लिया है और अपने हाथ की हेल्प से इसके जो कॉर्नर्स हैं उसको ठीक कर लेंगे, क्योंकि अंदर फंसे हुए होते हैं तो हम इसको इक्वल कर लेंगे, बाहर की तरफ दोनों कॉर्नर्स को अच्छे से निकाल लेंगे। कॉर्नर्स निकालने के बाद आपको क्या करना है, जो इसका कॉर्नर्स है उसको इस तरीके से फोल्ड करना है। यहाँ देखिए मैं इसको पहले इक्वल कर लूँगी दोनों साइड से, क्योंकि पॉलीथीन है तो थोड़ा सा दिक्कत होती है बट इजीली हो जाता है। तो यहाँ देखिए मैंने इसको इस तरीके से कर लिया है। उसके बाद क्या करना है, डबल टेप की हेल्प से ये जो कॉर्नर्स हमने इसके सेट किए हैं इसको भी वापस से चिपका देना है। तो यहाँ पर भी अगर आपके पास स्टेपनर है उससे उसका यूज़ कर सकते हैं या फिर डबल टेप की हेल्प से इसको चिपका सकते हैं। तो या फिर सिंगल टेप भी ले सकते हैं, उससे दोनों साइड चिपका देंगे तो भी चिपक जाएगा। तो अगर डबल टेप है तो डबल टेप का यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने डबल टेप को इस तरीके से पेस्ट कर दिया और उससे हम इसको चिपका देंगे। तो दोनों साइड हम डबल टेप से इसको पेस्ट कर देंगे। दोनों साइड हमने टेप लगा दिया है। उसके बाद मैं अपने हाथ की हेल्प से थोड़ा सा इसको प्रेस करके अच्छे से इसको चिपका देना है, जिससे कि अच्छे से चिपक जाए। तो यहाँ देखिए ये अच्छे से चिपक गया है। तो उसके बाद मैं इसको और अच्छे से प्रेस कर दूँगी तो ये बहुत अच्छे से एक बार चिपक जाए ना फिर ओपन नहीं होता है। उसके बाद मैं इसके कॉर्नर्स को एकदम से ठीक कर लूँगी। तो इस तरीके से भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो मैं इसको अलग तरीके से यूज़ करूँगी। तो मैं यहाँ पर एक कार्डबोर्ड है उसको इस तरीके से इसमें नीचे प्लेस कर दूँगी। आप अगर कार्डबोर्ड नहीं है तो आप जो पुराने नोटबुक्स होते हैं तो नोटबुक्स नोटबुक्स को आप इसमें जो ऊपर का कवर होता है उसको भी अलग यूज़ कर सकते हैं। मैंने क्या किया, इसको डबल फोल्ड कर लिया तो अंदर की तरफ थोड़ा सा और फोल्ड कर लिया है, जैसे कि आपको दिख रहा होगा।
तो वो वीडियो में शूट नहीं हो पाया है। तो मैंने टोटली इस तरीके के पाँच जो कार्डबोर्ड हैं उसका यूज़ किया है। एक लगा दिया है नीचे दो साइड्स में और दो अपोजिट साइड में। इस तरीके से मैंने लगा दिया है। तो ये बहुत ही अच्छा सा organizer बन के तैयार हो गया। मार्केट में ये बहुत कॉस्टली मिलते हैं। जब हमें कुछ ऑर्गेनाइज़ करना होता है तो हम बास्केट्स लेते हैं, पैसे डालते हैं। आपके घर में जो वेस्ट चीज़ें हैं उसी से अच्छे अच्छे organizer बना सकते हैं। तो इसको मैं अपने कवर्ड में यूज़ करूँगी कपड़े वगैरह रखने के लिए। जैसे छोटे छोटे कपड़े होते हैं बच्चों इस तरीके का organizer बना के आप अपने छोटे छोटे कपड़े इसमें बहुत अच्छे से ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। लाइक सॉक्स हो गए, बच्चों के अंडरगारमेंट्स हो गए, तो इस तरीके के बना के हैंकी वगैरह इसमें ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं। तो ज़ीरो कॉस्ट में आप बहुत ही सुंदर सुंदर organizer बना सकते हैं, जो कि वेस्ट चीज़ें आपके घर में पड़ी हैं उन्हीं से। तो अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर आपको इस तरीके के वीडियो देखना पसंद है और आप और देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट ज़रूर करें, मैं इस तरीके के DIYs और आपके साथ शेयर करूंगी। तो चलिए मैं करती हूँ इस वीडियो का एंड। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, जिससे कि ऐसी ही वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, अपनों का ध्यान रखें। Thanks for watching, bye bye and take care.